हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो एक बार और आप सभी का स्वागत करता हूं अपने लर्निंग वीडियो में, जहां पर आज हम लोग देखने वाले हैं मार्केट का हाल, banknifty, nifty, nifty finance, उसके बाद क्रूड ऑयल, natural gas और चार इंट्राडे का प्योर इंट्राडे के लिए स्टॉक जो कि फ्यूचर एंड ऑप्शन के सेगमेंट से उठाया हुआ है, एनएफओ एफएनओ सेगमेंट का है। देखते हैं किस तरीके से मार्केट का क्या बनता है। सबसे पहले यहाँ पर nifty के एनालिसिस करते हैं। nifty का अगर आप एनालिसिस करते हो तो आप देखोगे कि प्राइस ने एक अच्छा सा यहाँ से प्राइस ने क्या किया है, एक बहुत ही अच्छा मूव किया है और बहुत ही बेहतरीन मूव करने के बाद यहाँ से एक रेंज का फॉर्मेशन किया है और रेंज का यहाँ पर ब्रेकआउट करता दिखा है। एक फ्लैग एंड पोल टाइप का आप कह सकते हैं कि फ्लैग एंड पोल पैटर्न बनाने की कोशिश कर रहा और ब्रेकआउट दे रहा है। अगर हम ट्रेंड में बने रहते हैं तो कहीं ना कहीं ये लेवल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके नीचे का लेवल जो है, इस कैंडल के नीचे हमारा स्टॉप लॉस होगा और इसके ऊपर का ट्राई हम करेंगे ट्रेड के लिए। लेकिन ध्यान रहे कि अगर nifty किसी भी तरीके से यहाँ पर एक रेड कैंडल का फॉर्मेशन कर देता है और कंटिन्यू करता है तो मार्केट ये लेवल को भी तोड़ के और नीचे डाउन साइड भी जा सकता है। तो nifty में ये दोनों तरफ का मोमेंटम को आप नज़र बना के रखें इंट्राडे के पर्पज से। चलिए यहाँ पर banknifty को देखते हैं। nifty बैंक ने क्या किया है, nifty बैंक ने एक बहुत ही अच्छा यहाँ पर फ्लैग एंड पोल का कह सकते हैं कि पैटर्न का फॉर्मेशन किया, ब्रेकआउट दिया है, ब्रेक करके सस्टेन कर रहा है। ये जो कैंडल है इसके नीचे का लो, इस कैंडल के लो के नीचे एसएल रखेंगे और ये जहां पर भी मूव करता है, ये जैसे हाइट है यहाँ पे, तो ये हाइट हम टारगेट लेके चल सकते हैं। बट अगर गलती से भी मार्केट ने इसके नीचे में एक रेड कैंडल का क्लोजर मारा और कंटिन्यू करने की कोशिश किया तो ये लेवल भी टूट सकते हैं और एक बड़ा मूव आ सकता है डाउन साइड में nifty बैंक में। तो ये दोनों लेवल को आप ध्यान रखें। मैंने जो यहाँ पे टाइम फ्रेम इस्तेमाल किया हुआ है आपके लिए तो लगभग थर्टी मिनट्स का टाइम फ्रेम है। फिफ्टीन मिनट्स, फिफ्टीन मिनट्स में भी सेम एनालिसिस होगी। उसके बाद नेक्स्ट अगर आप देखते हैं यहाँ पर तो तीस मिनट का टाइम फ्रेम nifty फाइनेंस को देखते हैं। ये लेवल हमारे लिए एक रेजिस्टेंस हुआ करता था, इसका ब्रेकआउट दिया है। अगर मार्केट के ऊपर जाना गई तो ये नीचे का स्टॉप लॉस लगा करके इसको ट्रेल किया जा सकता बड़ा टारगेट के लिए। बट अगर इसके नीचे रेड कैंडल का फॉर्मेशन होता है तो मार्केट अपने ये लेवल को भी ब्रेकडाउन करके डाउन साइड आ सकता है। तो ये सारे लेवल को आप नज़र बना के रखें। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, सबसे पहले क्रूड ऑयल का मैंने गाइज आप लोगों को लाइव मार्केट में भी बताया था कि जब क्रूड ऑयल एक बार लाइव मार्केट में आप लोगों ने देखा होगा, क्लियर कट बताया कि मार्केट जब नीचे आ रहा है तो यहाँ से जब अपसाइड गया था, यहाँ पर आपसे बात किया था कि अगर नीचे आता है तो मार्केट कहीं ना कहीं डब्ल्यू पैटर्न का फॉर्मेशन कर सकता है। आप देखेंगे कि ये फर्स्ट बॉटम था, गया, सेकेंड बॉटम था, यहाँ से पुल बैक मारा, बहुत अच्छा प्राइस यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग signal देता हुआ दिखा है। एक बड़ा गैप अप के साथ यहाँ पर ओपन हुआ है और पिछले रेजिस्टेंस को हिट करता हुआ अपसाइड जा रहा है। तो जब मार्केट में एक लंबा फॉल आता है ना, फिर जब मार्केट गैप अप के साथ ऊपर होता है और एक पिछले रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो वो ट्रेड बहुत ही बेहतरीन होती है, स्ट्रॉन्ग ट्रेंड कह सकते हैं। और यहाँ पर मुझे मार्केट में एक अच्छा लेवल बनता दिख रहा है अपसाइड के लिए, लेकिन याद रहे हमारे लिए 5970 ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इसके ऊपर में एक ग्रीन कैंडल का क्लोजर आती है 30 मिनट्स ऑफ टाइम फ्रेम में, तो आपको क्रूड ऑयल में एक बड़ी रॉकेट बनता हुआ एक बड़ा मोमेंटम आने वाले टाइम में आपको दिख सकता है। नेक्स्ट जो हमने यहाँ पर लगाया गया उसका नाम है नेचुरल गैस। नेचुरल गैस का ट्रेड मुझे बहुत अच्छा लग रहा है पर्सनली। ये देखिए मार्केट एक बार यहाँ पर टेस्ट किया है, सेकेंड टाइम टेस्ट किया, थर्ड टाइम टेस्ट करता दिखा है। अगर ये कंसोलिडेशन जोन के बाद यहाँ पर एक ब्रेकआउट आती है तो नेचुरल गैस में याद रहे एक बहुत ही बहुत ही बेहतरीन अपसाइड का मोमेंटम आने वाले टाइम में आपको दिख सकता है। तो चलिए, मैंने जैसे कि आपको बताया है कि मैं आपको चार स्टॉक बताने वाला हूं प्योर इंट्राडे के लिए एफएनओ सेक्टर से वो कौन-कौन से स्टॉक होने वाले हैं, तो चलिए उनकी एनालिसिस कर लेते हैं। जो मेरे पास जो स्टॉक्स हैं उसका नाम है औरबिंदो फार्मा। इंट्राडे के पर्पज से सबसे पहला जो पिक किया है first one that is Aurobindo pharma. Aurobindo pharma क्यों लिया है ध्यान से देखें, मार्केट ने एक सपोर्ट बनाया था, यहाँ पर ब्रेकडाउन दिया। जब ये एक सपोर्ट टूटता है तो वो क्या करता है, यहाँ पर सीआईपी का फॉर्मेशन था, चेंज इन पोलैरिटी। फिर से मार्केट यहाँ गया, एक रेजिस्टेंस बना, फिर यहाँ देखिएगा रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट आई थी। ये क्या था आपका एक फेक ब्रेकआउट था। और जब भी कभी भी किसी लेवल पे फेक ब्रेकआउट या फिर एक ट्रैप होती है तो एक लंबा फॉल आती है। यहाँ से देखिए एक अच्छी फॉल आई। फिर से यहाँ पर देखिए एक सपोर्ट बना हुआ था, एक यहाँ पर फेक ब्रेकआउट आया, उसके ऊपर क्लोज कर रहा। आने वाले टाइम में मुझे इसके ऊपर में जाता हुआ दिख रहा और अरबिंदो फार्मा, इसे नजर बना के रखें। किस तरीके ट्रेड का प्लान करेंगे, 1019 के ऊपर बाई किया जाएगा। इसका जो स्टॉप लॉस लगाएंगे इसके नीचे रखेंगे 1012 का रिस्क रिवार्ड लगभग टू इस टू वन का रिस्क रिवार्ड लेकर के हम यहाँ पे ट्राई करेंगे। फर्स्ट 1.5 इस टू वन, फिर उसके बाद ट्रेलिंग होगी। नेक्स्ट जो ट्रेड है हमारे पास उसका नाम है बजाज फाइनेंस। बजाज फाइनेंस क्यों लिया है ध्यान से देखें, ये हमारा सपोर्ट था, सपोर्ट था, सपोर्ट है, ये रेजिस्टेंस है, ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस एक जोन था। यहाँ पर एक ब्रेकआउट आई है। अगर कल, अगर कल ट्रेडिंग का एक ही प्लान है गाइस, ध्यान रहे, अगर कल इसके ऊपर में क्लोजर आ जाता है 30 मिनट्स के टाइम फ्रेम में, इसके ऊपर अगर क्लोजिंग आ जाती है, ट्रेड इसके ऊपर बाई होगा, ये हमारा टारगेट होगा। जिस कैंडल के क्लोज करे उसके नीचे में स्टॉप लॉस रखेंगे। अगर ये नीचे कंटिन्यू करता है तो इसके नीचे प्राइस को जाना पड़ेगा रेड कैंडल बनाकर। यहाँ अगर रेड कैंडल का फॉर्मेशन होता है तब जाकर के हम नीचे का ट्रेड करेंगे, यहाँ ग्रीन कैंडल होगा सीधा ऊपर का ट्रेड करेंगे। यही दो प्लान है और यही दो प्लान में से मुझे उम्मीद है पूरा कि कोई ना कोई एक सिनेरियो बनना चाहिए।
नेक्स्ट स्टॉक जो मैंने लिया है वो है भारतीय एयरटेल। सिर्फ और सिर्फ बाई का प्लान करेंगे, यहाँ पर कब करेंगे ध्यान से देखें। अगर मार्केट इस रेंज में कहीं पर भी ओपन होता है तो जिस कैंडल के ओपन होगा उसके ऊपर में ट्राई करें, उसके नीचे का स्टॉप लॉस एक बड़ी अच्छा मोमेंटम यहाँ पे भारतीय एयरटेल में दिख सकता है, अपसाइड में जो लेवल है उसके ऊपर में। नेक्स्ट स्टॉक है नाम H D F C life insurance. सिर्फ और सिर्फ बाई का प्लान करेंगे, सेल की कोई प्लानिंग नहीं है। ये इसका सपोर्ट हुआ करता था, सपोर्ट पे देखेंगे तो एक मॉर्निंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न का फॉर्मेशन है। यहाँ पर ये जो जोन है कुछ ये वाला ऐसे लगा कर सीधा यहाँ से टारगेट अगर देखें मुझे three is to one, four is to one का रिस्क रिवार्ड वाला ट्रेड दिख रहा है। नाम है H D F C life insurance. यहाँ पर ये थर्टी मिनट्स का टाइम फ्रेम है, आप चाहो तो इसे पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम पे भी ट्राई कर सकते हैं। मैंने आपके लिए यहाँ पर पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम लगाया है, आप ध्यान से देख सकते हो। Fifteen minutes of time frame में प्राइस ने क्या किया है, अपने सपोर्ट पे सपोर्ट लेता दिखा है, इस लेवल के ऊपर ये जाता दिख रहा है। आप बहुत ज़्यादा करें तो इसके नीचे का स्टॉप लॉस रखें, यहाँ पे ये हमारा टारगेट होगा। अगर यहाँ एसएल लेंगे तो टू इस टू वन का रिस्क रिवार्ड बहुत अच्छा बनता हुआ दिखा है H D F C life insurance में। तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा इसकी यहाँ पर कौन से स्टॉक आपको बेहतरीन लग रहा है, nifty nifty बैंक के एनालिसिस पे आपको कुछ फायदा हुआ या नहीं हुआ जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। एक डिस्क्लेमर बता दूं, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ मैंने एजुकेशनल और लर्निंग पर्पज से बनाया है, मेरा यहाँ पर रिकमेंड करना, एडवाइस करना बिल्कुल भी नहीं है। Thank you guys, thanks a lot. Video आगे जरूर फॉरवर्ड करें, लाइक करें, कमेंट करें। Thanks a lot.